ध्यान रखने योग्य, जानने योग्य ज़रूरी बातें।
अक्सर घर के बुजुर्गों के पास ही हर समस्या का समाधान मिल जाया करता है, जो रामबाण इलाज होता है। ऐसे ही कुछ छोटी मोटी स्वास्थ्य समस्याएं हैं जिन्हें हल करने के लिए दादी माँ के यह 22 रामबाण gharelunuskhe ही काफ़ी हैं। जरूर जानिए। नंबर वन, कान दर्द। प्याज पीसकर उसका रस कपड़े से छान लें, फिर उसे गर्म करके चार बूंद कान में डालने से कान का दर्द समाप्त हो जाता है।
नंबर टू, दांत दर्द।
हल्दी एवं सेंधा नमक महीन पीसकर उसे शुद्ध सरसों के तेल में मिलाकर सुबह शाम मंजन करने से दांतों का दर्द बंद हो जाता है। नंबर तीन, दांतों के सुराख। कपूर को महीन पीसकर दांतों पर उंगली से लगाए और उसे मले। सुराखों को भली प्रकार साफ कर ले, फिर सुराखों के नीचे कपूर को कुछ समय तक दबाकर रखने से दांतों का दर्द निश्चित रूप से समाप्त हो जाता है।
नंबर फोर, बच्चों के पेट के कीड़े। बच, छोटे बच्चों के पेट में कीड़े हों तो सुबह एवं शाम को प्याज का रस गर्म करके एक तोला पिलाने से कीड़े अवश्य मर जाते हैं। धतूरे के पत्ते का रस निकालकर उसे गर्म करके गूदा पर लगाने से चुन्ने लघु कृत्रिम से आराम हो जाता है।
नंबर फाइव, उल्टी का दर्द। प्याज पीसकर उसे गर्म कर लें, फिर उसमें गौमूत्र मिलाकर छोटी सी टिकरी बना लें। उसे कपड़े के सहारे गिल्टी पर बांधने से गिल्टी का दर्द एवं गिल्टी समाप्त हो जाती है। पेट के केचुए एवं कीड़े। एक बड़ा चम्मच सेम के पत्तों का रस एवं शहद समभाग मिलाकर प्रातः, मध्यम एवं साय को पीने से केचुए तथा कीड़े चार से पाँच दिन में मरकर बाहर निकल जाते हैं। नंबर सेवन, छोटे बच्चों को उल्टी दस्त। पके हुए अनार के फल का रस कुनकुना गर्म करके प्रातः, मध्य एवं साय को एक एक चम्मच पिलाने से शिशु वमन अवश्य बंद हो जाता है। नंबर एट, कब्ज दूर करने हेतु एक बड़े साइज का नींबू काटकर रात्रि भर ओस में पड़ा रहने दे, फिर प्रातःकाल एक गिलास चीनी के शरबत में नींबू को निचोड़कर तथा शरबत में नाम मात्र का काला नमक डालकर पीने से कब्ज निश्चित रूप से दूर हो जाता है। नंबर नाइन, आग से जल जाने पर कच्चे आलू को पीसकर रस निकाल ले, फिर जले हुए स्थान पर उस रस को लगाने से आराम हो जाता है। इसके अतिरिक्त इमली की छाल जलाकर उसको महीन चूर्ण बना लें, उस चूर्ण को गौ घृत से मिलाएं और जले हुए स्थान पर लगाने से आराम हो जाता है। नंबर टेन, कान की फुंसी। लहसुन के सरसों के तेल में पकाकर उस तेल को सुबह, दोपहर, शाम को कान में दो दो बूंद डालने से कान के अंदर की फुंसी बह जाती है अथवा बैठ जाती है तथा दर्द समाप्त हो जाता है। नंबर ट्वेल्व, कुकुर खांसी। फिटकरी को तवे पर भून ले और उसे महीन पीस ले। तत्पश्चात तीन रत्ती फिटकरी के चूर्ण में समभाग चीनी मिलाकर सुबह, दोपहर, शाम का सेवन करने से कुकुर खांसी ठीक हो जाती है।
नंबर ट्वेल्व, पेशाब की जलन। ताजे करेले को महीन महीन काट लें, पुनः उसे हाथों से भली प्रकार मल दे। करेले का पानी स्टील या शीशे के पात्र में इकट्ठा करें। वही पानी 50 ग्राम की खुराक बनाकर तीन बार सुबह, दोपहर और शाम पीने से पेशाब के कड़क एवं जलन ठीक हो जाती है।
नंबर थर्टीन, नीम की मुलायम पत्तियों को पीस कर गौघृत में उसे पकाकर कुछ गर्म रूप में फोड़े पर हल्के कपड़े के सहारे बांधने से भयंकर एवं पुराने तथा असाध्य फोड़े भी ठीक हो जाते हैं। नंबर फोर्टीन, सिर दर्द। सोंठ को बहुत महीन पीस कर बकरी के शुद्ध दूध में मिलाकर नाक से बार बार खींचने से सभी प्रकार के सिर दर्द में आराम होता है। नंबर फिफ्टीन, पेशाब में चीनी जामुन की गुठली सुखाकर महीन पीस डालें और उसे महीन कपड़े से छान लें। अठन्नी भर प्रतिदिन तीन बार सुबह, दोपहर और शाम
ताज़े जल के साथ लेने से पेशाब के साथ चीनी आनी बंद हो जाती है। इसके अतिरिक्त ताज़े करेले का रस दो तोला नित्य पीने से भी उक्त रोग में लाभ होता है। नंबर सिक्सटीन, मस्तिष्क की कमजोरी। मेहंदी का बीज अठन्नी भर पीस कर शुद्ध शहद के साथ प्रतिदिन तीन बार सुबह, दोपहर, शाम सेवन करने से मस्तिष्क की कमजोरी दूर हो जाती है और स्मरण शक्ति ठीक हो जाती है तथा सिर दर्द में भी आराम हो जाता है। नंबर सेवनटीन, अधकपारी का दर्द। तीन रत्ती कपूर तथा मलयागिरी चंदन को गुलाब जल के साथ घिसकर गुलाब जल की मात्रा कुछ अधिक रहे, नाक के द्वारा खींचने से अधकपारी का दर्द अवश्य समाप्त हो जाता है। नंबर एटीन, खूनी दस्त। दो तोला जामुन की गुठली को ताज़े पानी के साथ पीस छान कर चार पाँच दिन सुबह एक गिलास पीने से खूनी दस्त बंद हो जाता है। इसमें चीनी या कोई अन्य पदार्थ नहीं मिलाना चाहिए। नंबर नाइनटीन, जुकाम। एक पाव गाय का दूध गर्म करके उसमें बारह दाना काली मिर्च एवं एक तोला मिश्री, इन दोनों को पीस कर दूध में मिलाकर सोते समय रात को पी ले। पाँच दिन में जुकाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अथवा एक तोला मिश्री एवं आठ दाना काली मिर्च ताज़े पानी के साथ पीस कर गर्म करके चाय की तरह पिएं और पाँच दिन तक स्नान ना करें। ट्वेंटी, मंदाग्नि। अदरक के छोटे छोटे टुकड़े करके नींबू के रस में डालकर और नाम मात्र का सेंधा नमक मिलाकर शीशे के बर्तन में रख दे। पाँच सात टुकड़े नित्य भोजन के साथ सेवन करने से मंदाग्नि दूर हो जाएगी। नंबर ट्वेंटी वन, उदर विकास। अजवाइन, काली मिर्च एवं सेंधा नमक, इन तीनों को एक ही मिलाकर चूर्ण बना लें। ये तीनों बराबर मात्रा में होनी चाहिए। इस चूर्ण को प्रतिदिन नित्य रूप से रात को सोते समय गर्म जल के साथ सेवन करने से मात्रा अठन्नी भर सभी प्रकार के उदर रोग दूर हो जाते हैं। नंबर ट्वेंटी टू, मोटापा दूर करना। एक नींबू का रस एक गिलास जल में प्रतिदिन खाली पेट पीने से मोटापा दूर हो जाता है। ऐसा तीन महीने तक निरंतर करना चाहिए। गर्मी एवं बरसात के दिनों में यह प्रयोग विशेष लाभदायक होता है। उम्मीद करती हूँ आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो ज़रा सा भी पसंद आया आई है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, जो नोटिफिकेशन का बटन ऑन करें, जिससे जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो।